InteGrate iT, add wings to your career.
Welcome back to InteGrate iT, add wings to your career. So अपन कर रहे थे खेतीबाड़ी और irrigation engineering और लास्ट लेक्चर में अपन पढ़ रहे थे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स। उसमें अपन ने पढ़ी क्या होता है मेरा culturable commanded area, core depth, core watering क्या होती है, क्या होती है मेरी इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन। आज कुछ और इंपॉर्टेंट टर्म्स लेते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टर्म्स आती है मेरी पेलियो इरिगेशन। पेलियो इरिगेशन। अब मैंने पेलियो इरिगेशन के बारे में आपको बताया था कि मैं सोविंग ऑफ सीड से पहले कुछ वाटरिंग करता हूं, मैं लेवल करता हूं पहले लैंड को और कुछ वाटरिंग करता हूं, कुछ इरिगेट करता हूं एरिया, ठीक है। वो वाटरिंग करता हूं उसे मैं क्या बोलता हूं, paleo irrigation. Mean sowing of seed से पहले जो पानी दे रहा हूं वो मेरा क्या कहलाता है, पेलियो इरिगेशन कहलाता है। तो it is defined as watering done prior to sowing of crops, watering done before sowing of crops, ठीक है। तो यह पेलियो इरिगेशन पूछा जाता है कि मैं सोविंग ऑफ क्रॉप से पहले जो वाटरिंग करता हूं उसे क्या बोलता हूं, तो उसे बोलता हूं पेलियो इरिगेशन, ठीक है। अब सोचो ये पेलियो इरिगेशन किसके लिए करेंगे, रबी सीजन के लिए करेंगे या खरीफ सीजन के लिए करेंगे? सोचो, देखो रबी या खरीफ की बात करते हैं। खरीफ कब आती है मेरी, समर में आती है, है ना। तो समर में आती है जब जाते जाते मेरी गर्मी इतनी होती है कि सारा पानी इवोपरेट हो जाता है। मींस जो मेरा पानी एफसी पे होना चाहिए वो कहां पहुंच जाता है, pwp में। कब पहुंचता है, जब खरीफ खत्म होने को आती है, क्योंकि सारा पानी इवोपरेट गर्मी में हो रहा है, तो यहां तक पहुंच जाती है। अब इसके बाद कौन सी फसल करेंगे अपन, रबी। तो मैं ये कह सकता हूं मैं पेलियो इरिगेशन जनरली किससे पहले करता हूं, रबी की फसल से पहले करता हूं। क्यों? क्योंकि यहां pwp पे परमानेंट विल्टिंग पॉइंट पे पानी पहुंच जाता है, इसको वापस कहां लाना है, field capacity पे लाना है ना। तो यहां पर मैं जनरली लिख सकता हूं it is generally doing before rabi crops. तो पेलियो इरिगेशन कहां करते हैं, जनरली बिफोर रबी क्रॉप्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जनरली बिफोर रबी क्रॉप्स, ठीक है। ये क्या होती है, एक तरह से लैंड को प्रिपेयर करने के लिए काम आती है, ठीक है। तो लैंड को प्रिपेयर करने के लिए क्या काम आती है, पेलियो इरिगेशन काम आती है। ये क्या होती है, सोविंग ऑफ सीड से पहले जो मैं वाटरिंग करता हूं, और जनरली कब करते हैं, रबी क्रॉप से पहले करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आती है मेरा अगली टर्म आती है केस क्रॉप्स। अब ये तो नाम से ही पता चला है केस क्रॉप्स क्या हो गई।
कैश क्रॉप वो क्रॉप्स हो गई जिनको बेचने पर मेरे को पैसे मिलते हैं। अब आप क्या होगे सर, वीट गेहूं को भी बेचने से पहले पैसे मिलते हैं? नहीं, वो क्रॉप जो डायरेक्टली मार्केट में बिकती है, जो अपने डेली यूज में रूटीन में बहुत कम काम आती है, ठीक है, इतनी ज्यादा काम नहीं आ पाती है। तो crop which has encashed in the market for processing, ठीक है, तो इनकेस्ड इन द मार्केट कह सकते हैं इसको, डायरेक्ट इनकेस्ड इन मार्केट। और इसके एग्जाम्पल्स कौन-कौन से हो गए, तो एग्जाम्पल में आ जाएंगे जूट, टी, कॉफी, ठीक है, ये डायरेक्टली क्या होती है, कैश क्रॉप्स होती है, ठीक है। और क्या हो सकता है, टबाको, और क्या हो सकता है, शुगर कैन, ये सारी मेरी क्या होती है, कैश क्रॉप्स होती है। क्वेश्चन पूछ सकते हैं which of the following is not cash crops, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए ये सारी मेरी कैश क्रॉप्स होती है। Wheat is not cash crops, bajra is not cash crops, ठीक है, क्योंकि वो अपने घरों में नॉर्मली डेली यूज में यूज भी आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टर्म आती है मेरी कैपेसिटी फैक्टर। कैपेसिटी फैक्टर क्या होता है, mean supply discharge to maximum discharge का जो रेशियो होता है वो मेरा होता है कैपेसिटी फैक्टर। और डायरेक्टली क्वेश्चन पूछते हैं कैपेसिटी फैक्टर रबी क्रॉप्स के लिए कितना होता है, खरीफ के लिए क्या होता है, तो यहां पर ratio of mean discharge to maximum discharge क्या होता है मेरा कैपेसिटी फैक्टर। अब रबी क्रॉप्स के लिए मेरा कैपेसिटी फैक्टर कितना होता है, तो रबी क्रॉप्स के लिए मेरा कैपेसिटी फैक्टर होता है रबी क्रॉप्स के लिए 0.67 और खरीफ क्रॉप के लिए क्या हो गया मेरा, खरीफ क्रॉप के लिए 0.95। अब देखो याद तरीका कैसे रखना, रबी क्रॉप्स कब आती है, सर्दियों में, तो सर्दियों में जो मेरा मीन डिस्चार्ज है, हर टाइम मेरे को मैक्सिमम तो चाहिएगा नहीं, तो मैक्सिमम की एक पीक ज्यादा चली जाती है, लेकिन मीन क्या होता है, कम होता है। भाई ऐसे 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 डिस्चार्ज दे रहा हूं मैं, लेकिन एकदम से मैक्सिमम में कुछ ऐसा चले जाता है किसमें, सर्दियों में। लेकिन गर्मियों में क्या होता है, हमेशा वाटर फ्लक्चुएट ऊपर ही रहता है, है ना, तो मीन क्या रहता है, अप्रोक्सीमेट मैक्सिमम के पास ही रहता है। इसलिए मी यहां पर क्या हो गया, कैपेसिटी फैक्टर कितना हो गया खरीफ के लिए 0.95। और ये आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना, कि मेरा रबी क्रॉप के लिए कैपेसिटी फैक्टर कितना होता है, खरीफ के लिए कितना होता है, ठीक है। तो यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट आता है मेरा टाइम फैक्टर। टाइम फैक्टर क्या होता है कि मेरा यहां नेक्स्ट आता है मेरा टाइम फैक्टर। टाइम फैक्टर होता है एक्चुअल में मेरा कितनी देर तक कैनाल चल रही है और मेरे खेत में कितनी देर के लिए पानी जा रहा है। तो it is the ratio of quantity, it is the ratio of actual time of canal running to base period. It is ratio of, यहां डायरेक्ट लिख देता हूं, actual time of canal running, actual time of canal running to base period. उस क्रॉप का मेरा बेस पीरियड कितना है और उसके लिए कैनाल कितनी देर के लिए चल रही है, दोनों क्या है, टाइम का रिलेशन एक दूसरे के साथ, वो मेरा क्या हो गया, टाइम फैक्टर हो गया। तो ratio of number of day of canal actually run to the base period, ठीक है। नेक्स्ट आता है अपना आउटलेट फैक्टर। आउटलेट फैक्टर क्या होता है कि मेरी duty आउटलेट में कितनी हो रही है, ठीक है, मेरे फील्ड के आउटलेट पे मेरी duty क्या है, वो मेरी क्या होती है, आउटलेट फैक्टर। तो क्या हो गई definition, duty of water at the duty of water at head of canal, head of canal और फील्ड, हेड ऑफ कैनाल और फील्ड, हेड ऑफ फील्ड होती है, क्योंकि duty तो अपन फील्ड पे ही चेक करेंगे, कैनाल में थोड़ी चेक करेंगे भैया, ठीक है। एरिया कहाँ इरिगेट हो रहा है, duty क्या होता है, एरिया इरिगेट, वो कहाँ होगा, फील्ड में होगा। तो duty of water at the head of field मेरा क्या होता है, आउटलेट फैक्टर होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है, लास्ट टर्म आती है ओवरलैप अलाउंस, यहां लिख देता हूं ओवरलैप अलाउंस। अब नाम से ही पता चल रहा है ओवरलैप अलाउंस क्या हो गया कि मेरी एक क्रॉप की सीजन इतनी लंबी चली जाती है कि वो दूसरे क्रॉप के सीजन में भी इंक्लूड हो जाती है, ठीक है, मतलब उसका टाइम पीरियड बढ़ जाता है, तो वो मेरा क्या हो जाता है, ओवरलैप अलाउंस हो जाता है। क्रॉप ऑफ वन सीजन में overlap the next crop season for some period, ठीक है, सच ए पीरियड ऑफ ओवरलैपिंग क्या कहलाती है मेरी, ओवरलैप अलाउंसेज, ठीक है। और जितने पीरियड के लिए वो वाटर देता है उसको एक्स्ट्रा ओवरलैप अलाउंस के लिए वो में हो जाता है ओवरलैप अलाउंस वाटरिंग, ठीक है। तो the extra discharge of canal requirement for this purpose is क्या कहलाता है, ओवरलैप अलाउंस, ठीक है। मींस यहां पर मैं अगर एक क्रॉप लगा रहा हूं तो इस, ये रबी क्रॉप है, ठीक है, तो इसका टाइम पीरियड अगर खरीफ क्रॉप में भी चला जाए तो उसके लिए मेरे को एक्स्ट्रा वाटरिंग करनी पड़ेगी, और जो एक्स्ट्रा वाटरिंग करता हूं वो क्या होता है, मेरा ओवरलैप अलाउंस होता है, ठीक है। समझ में आया डिफरेंट टर्म्स क्या होती है, ठीक है। आउटलेट फैक्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टाइम फैक्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और बाकी टर्म्स आपको पता रखनी है। केस क्रॉप्स क्या होते हैं, इसके एग्जांपल्स आपको पता होने चाहिए। अब बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है irrigation efficiencies, और irrigation efficiencies पिछली बार मेंस में क्वेश्चन आया था, कंप्लीट irrigation efficiencies को डिफाइन करना था, ठीक है। कौन से मेंस में, एसएससी मेंस में, ठीक है। तो irrigation efficiencies, चलो बात करते हैं अपन irrigation एफिशिएंसीज। चलो पहले इसको समझेंगे। यहां पर मेरी एक रिवर है, ठीक है, ये रिवर चल रही है। यहां से क्या करूंगा मैं, कैनाल जाएगी, ये कैनाल मेरे फील्ड में जाएगी, ये कैनाल से वाटर मेरे कहां जा रहा है, ये फील्ड है, ठीक है, यहां से मेरी ये फील्ड में वाटरिंग हो रही है, ठीक है। अब यहां रिवर से कैनाल में पानी जा रहा है, कैनाल से फील्ड में जा रहा है और यहां पर रूट जोन में पानी जा रहा है फील्ड से, ठीक है। रूट जोन में कुछ पानी स्टोर होगा, ये मेरी एफ सी है और ये pwp है, तो यहाँ रूट जोन में कुछ पानी स्टोर होगा, ठीक है। लेकिन जब कैनाल से फील्ड में पानी जा रहा है तो बीच में कुछ लॉसेज होगा। किस टाइप में लॉसेज, मान लो यूं ही जनरली कैनाल चल रही है और बीच में लोगों ने पानी की बाल्टियां भर भर के उठा के ले गए, लॉसेज हुआ, मेरा इवापोरेशन लॉस हो रहा है। अगर परकोलेट होना, कैनाल में कहीं टूट फूट हो गई, परकोलेट भी तो हो रहा है, ठीक है। फील्ड में जा रहा है, फील्ड से जब तक मेरा कहां पर रूट एरिया में पहुंचेगा पानी, ठीक है, तभी भी तो इवापोरेट हो सकता है, परकोलेट हो सकता है, और भी बहुत सी प्रॉब्लम हो सकती है जिसके कारण मेरा वाटर का लॉसेज हो रहा है। तो यहां पर मान लो अगर मेरे को रूट जोन में पांच बाल्टी पानी चाहिए, तो क्या मैं कैनाल से पांच बाल्टी पानी ट्रांसफर करूंगा? नहीं, कुछ ज्यादा बाल्टी पानी ट्रांसफर करूंगा। कितनी बाल्टी, तो कैसे एफिशिएंसी निकालते कि यहां से कितना एफिशिएंसी तक मेरा पानी इस रूट जोन में पहुंच सके और पौधों के यूज आ सकते, मेरी क्रॉप के लिए यूज आ सकते, उस टाइप की एफिशिएंसी अपन पढ़ेंगे, डिफरेंट टाइप ऑफ एफिशिएंसीज। और फर्स्ट पढ़ेंगे अपन water conveyance efficiencies, water conveyance efficiency. देखो अब वाटर कन्वेंस एफिशिएंसी, कन्वेंस मतलब क्या हो रहा है, अपन को नाम से पता चल रहा है कि वाटर चल रहा है तो उसकी एफिशिएंसी, मतलब यहां से वाटर कहां चलेगा, कैनाल में चल रहा है, और कैनाल में चल रहा है मींस कैनाल में कुछ लॉसेज हो रहे हैं। यहां चल रहा है कि वो लोग आ गए, पांच बाल्टी पानी उठा के ले गए, हो गया कैनाल का तो लॉस। तो यहां से अगर पचास बाल्टी पानी वो भेज रहा है और यहां पर मेरी पैंतालीस बाल्टी पानी पहुंचेगी तो लॉस हुआ या नहीं हुआ? हुआ। तो मेरा कन्वेंस एफिशिएंसी क्या कर रही है कि मेरे फील्ड के मुंह पे कितना पानी पहुंच रहा है और मैं कैनाल से कितना डाइवर्ट कर रहा हूं, कैनाल में कितना डाइवर्ट, कैनाल से नहीं कैनाल में कितना डाइवर्ट कर रहा हूं, उनका रेशियो क्या हो गया मेरा वाटर कन्वेंस एफिशिएंसी। तो यहां लिख सकता हूं quantity of water delivered to field to quantity of water diverted into canal. Quantity अच्छे से समझना, quantity of water delivered in field to quantity of water, quantity of water diverted into canal.
आया समझ में? मैं कैनाल से कैनाल में पानी कितना डाइवर्ट कर रहा हूं और मेरे फील्ड में कितना पानी पहुंच रहा, उसके बीच में कुछ लॉसेज होगा, ठीक है। तो यहां पर अगर 45 बाल्टी पानी पहुंच रहा है या 50 बाल्टी, तो इनकी एफिशिएंसी क्या हो गई, 45/50, मींस अप्रोक्सीमेट 90% इनकी एफिशिएंसी हो जाती है, ठीक है। तो इस लॉस के कारण एफिशिएंसी, तो अब मेरे को यहां पर 50 बाल्टी पानी चाहिए, तो यहां पर से पहले ही क्या करना पड़ेगा, ज्यादा पानी डाइवर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो वाटर कन्वेंस एफिशिएंसी क्या हो गई, it is ratio of quantity of water delivered to the field to quantity of water diverted into canal. Got it. Next आती है अपनी वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी। सेकंड आती है वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी। अच्छा, इसको किससे लिखते हैं, कन्वेंस एफिशिएंसी, तो इसको एटा सी से लिख दो। वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी इसको एटा ए से लिख देते हैं। ये क्या हो गया, अब मेरा फील्ड में पानी आ गया, तो यहाँ पानी जाएगा क्या, स्टोर कहाँ होगा, रूट जोन में। तो मेरा पानी रूट जोन में कितना स्टोर हो रहा है, टू रेशियो किसका, मेरा वाटर कितना आया फील्ड में कितना आया, फील्ड में आने के बाद भाई रूट जोन में पहुंचने से पहले भी तो कुछ लॉस होगा, तो इसके कारण efficiency of application, application means क्या, वो एप्लीकेट कितना हो रहा पानी, पानी का यूज कितना आ रहा है, तो यूज कितना आएगा जो मेरे रूट जोन में स्टोर होगा, तो मेरा वाटर स्टोर कितना हुआ रूट जोन में, to the water delivered into field. तो it is ratio of water stored in, water stored in root zone to water, water delivered to water delivered to field. आया समझ में? मान लो यहां से 50 बाल्टी ट्रांसफर की, यहां 45 पहुंची और मेरे रूट जोन में 42 बाल्टी स्टोर हुई, ठीक है। तो इसका रेशियो क्या हो जाएगा, 42 मेरी रूट जोन में स्टोर हुई डिवाइड बाय मेरे फील्ड पे कितना पहुंची, 45। तो एप्लीकेशन एफिशिएंसी और कन्वेंस एफिशिएंसी समझ नहीं आई या नहीं आई, बहुत इंपॉर्टेंट है। कन्वेंस एफिशिएंसी क्या होगी कि मेरे फील्ड के फील्ड में वाटर कितना पहुंच रहा है टू वाटर डाइवर्ट कितना किया कैनाल में, और उनके बीच में जो लॉस काउंट हो रहे हैं वो किसमें हो रहे हैं, किसमें, conveyance efficiency. Application efficiency root zone में पानी कितना स्टोर हो रहा है टू मेरा फील्ड में कितना पानी मेरा आया है। आया समझ में दोनों एफिशिएंसी। नेक्स्ट आती है वाटर यूज एफिशिएंसी, ठीक है। अब वाटर यूज एफिशिएंसी क्या होती है कि मेरा वाटर कितना यूज आ रहा है, वाटर यूज एफिशिएंसी। अब ये एफिशिएंसी क्या कि मेरा वाटर कितना यूज, मेरा वाटर बेनिफिशियली कितना यूज आ रहा है। अब वो वाटर यूज किसके लिए आएगा, या तो मेरी क्रॉप की ग्रो के लिए यूज आएगा, और कहां यूज आ सकता है, लीचिंग के लिए, है ना। तो लीचिंग के लिए भी मेरे को जो वाटर है वो भी मेरे लिए बेनिफिशियली है। तो वाटर यूज बेनिफिशियली कितना यूज आ रहा है वो मेरा क्या हो गया, वाटर यूज एफिशिएंसी, ठीक है।
तो वाटर कितना यूज आ रहा है टू वाटर कितना मेरा डिलीवर्ड हुआ या रूट जोन में स्टोर हुआ, है ना। तो water, water use efficiency, water used beneficially, beneficially इसमें क्या है, लीचिंग भी इंक्लूड है, ध्यान रखना लीचिंग भी इंक्लूड है, to water deliver to root zone, to root zone. आया समझ में वाटर यूज एफिशिएंसी की मेरा वाटर कितना यूज आया, चाहे वो लीचिंग के लिए हो। अच्छा यहाँ रूट जोन नहीं, यहाँ फील्ड कर दो, वाटर डिलीवर टू फील्ड कर दो, क्योंकि जो मैंने फील्ड में पानी आया लीचिंग तो मैंने यही कर दी, तो यूज तो यहां से आया, तो क्या हो गया, वाटर यूज कितना आया पौधों की ग्रोथ के लिए, मेरी क्रॉप की ग्रोथ के लिए, प्लस लीचिंग के लिए, to water deliver to field कितना हुआ, वो मेरा हो गया वाटर यूज एफिशिएंसी। नेक्स्ट आता है वाटर स्टोरेज एफिशिएंसी। नेक्स्ट आता है मेरा water storage efficiency. Water application और कन्वेंस एफिशिएंसी अच्छे से समझना, ठीक है, बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, और न्यूमेरिकल्स भी पूछ लेते हैं कभी कभी इन पे बेस्ड छोटा सा, ठीक है, अपन न्यूमेरिकल करेंगे इस पे बेस्ड कैसे आते हैं। नेक्स्ट आता है अपना water storage efficiency. Water fourth storage efficiency. अब जो मेरा वाटर फील्ड में आया वो कहां स्टोर हुआ था, रूट जोन में, तो it is ratio of water stored in root zone, water stored in root zone to water stored in root zone. Root zone में मेरा कितना वाटर स्टोर्ड हुआ और वाटर रिक्वायर्ड किसके लिए, मेरा वाटर को field capacity तक लाने के लिए, तो water stored in root zone to water required, required to field capacity. मेरा field capacity तक पानी कित लाने के लिए मेरा कितना पानी रिक्वायरमेंट होगी, किसके रेशियो में, water store to root zone से water requirement to field capacity, और ये मेरा क्या होता है, वाटर स्टोरेज एफिशिएंसी, ठीक है। नेक्स्ट आती है consumptive use efficiency. Consumptive use efficiency बहुत सारी इंपॉर्टेंट टर्म्स है, ठीक है। Consumptive, it is ratio of normal consumptive use of water to depth of water depleted. तो normal consumptive use of water to depth of water depleted, मेरा वाटर कंजप्टिव यूज कितना हुआ और वाटर की डेप्थ कितनी डिप्लेट हुई, इन दोनों का रेशियो क्या कहलाता है, कंजप्टिव यूज एफिशिएंसी। अब नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट आती है वो होती है मेरी water distribution efficiency.
Distribution efficiency बहुत इंपॉर्टेंट है और अच्छे से समझना इसके फॉर्मूला को। अब जब मैं वाटरिंग कर रहा हूं फील्ड में, ठीक है, ये फील्ड है, इस फील्ड में मैं वाटरिंग कर रहा हूं, मान लो यहां पर मैंने डी वन डेप्थ की वाटरिंग की, यहाँ डी टू, यहाँ डी थ्री, डी फोर, ऐसे डेप्थ की वाटरिंग की, ठीक है। तो इसकी मेरे को एफिशिएंसी निकालनी है कि मेरा ये डिस्ट्रीब्यूशन कैसा हुआ, उसकी एफिशिएंसी निकालनी है। तो उसकी एफिशिएंसी के लिए यहां पर डायरेक्ट फॉर्मूला होता है efficiency of water distribution is equal to one minus D upon, sorry, one minus Y, one minus Y upon D into hundred. अब ये डी क्या होता है? डी होता है मेरा average of depth of water, depth of watering, मैंने जो वाटरिंग की है उनका एवरेज। तो d is equal to क्या हो गया मेरा, D one plus D two plus D three plus D four upon four, वही, गॉट इट। वाई क्या हो गया, average of deviation of watering, ठीक है। तो वाई मेरा क्या होता है, average of deviation in depth of watering, watering. अब y कैसे निकालेंगे, तो y is equal to होता है मेरा y1 plus y2 plus y3 plus y4 divide by 4। y1, y2, y3 क्या हो गया, डेविएशन निकालना। तो y1 क्या हो गया मेरा, मीन माइनस डी वन, और इसका क्या हो जाता है मॉड में, ध्यान रखना क्योंकि मेरी डेप्थ कभी नेगेटिव नहीं होती। y2 क्या हो जाएगा similarly mean minus D two, Y three क्या हो गया मीन माइनस डी थ्री, और ये सारे मॉड में एंड सो ऑन चलते जाएंगे, ठीक है। तो मेरा एफिशिएंसी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो गया, one minus Y upon D into hundred. Y क्या होता है average deviation in depth of watering, D क्या होता है एवरेज डेप्थ ऑफ वाटरिंग। अगर D one D two D three D four अगर मैं वाटरिंग करता हूं, डेप्थ ऑफ वाटरिंग करता हूं, तो मेरा एवरेज डेप्थ ऑफ वाटरिंग कितना हो जाएगा, D one plus D two plus D three plus D four by four. और डेविएशन मैं कैसे निकालूंगा, तो इस तरह से निकालूंगा, गॉट इट। और इस पे बेस्ड क्वेश्चन आता है, ठीक है। डायरेक्ट आपको ये भी दे सकते हैं, टर्म्स दे सकते हैं या फिर डेप्थ भी दे सकते हैं, ठीक है। तो इस पे बेस्ड क्वेश्चंस आ सकते हैं और इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, डायरेक्ट फॉर्मूला भी पूछ सकते हैं, ठीक है। टर्म्स कौन सी क्या होती है वो भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये थी अपनी सारी इरिगेशन एफिशिएंसीज। अब अपन बात करते हैं कुछ और टर्म्स की जो इंपॉर्टेंट होती है, जहां से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। फिर अपने चैप्टर को खत्म करते हैं, बस थोड़ा सा चैप्टर बचा है। चलो नेक्स्ट आता है consumptive irrigation requirement, C I R, consumptive irrigation requirement.
देखो consumptive irrigation requirement C I R क्या होता है? पहले तो मेरे को मेरे अगर फील्ड में अगर मेरी खेती कर रहा हूं, खेती कर रहा हूं तो पौधों को पानी चाहिए, तो वो कितना पानी चाहिए, that is consumptive irrigation requirement. तो उसमें कौन कौन सी टर्म इंक्लूड होगी? पहले तो मेरा कंजप्टिव यूज ऑफ वाटर कितना है, है ना। दूसरा अगर मेरी रेनफॉल हो रही है तो मेरा क्या हो जाएगा, कंजप्टिव यूज ऑफ वाटर कम हो जाएगा। सिमिलरली अगर मेरा मॉइस्चर कंटेंट प्रेजेंट है तो और मेरा क्या हो जाएगा, कंजप्टिव यूज और कम हो जाएगा। मींस मैं इन दोनों को क्या कर दूंगा, माइनस, क्योंकि मेरे को पानी कम देना पड़ेगा। लेकिन अगर इवापोट्रांसपीरेशन हो रहा है तो मेरे को पानी बढ़ाना पड़ेगा। तो एक तरह से मैं कह सकता हूं कंजप्टिव irrigation requirement क्या होता है, ये इवापोट्रांसपीरेशन को क्या करता है, इक्वल करने की कोशिश करता है, है ना। तो ये क्या करता है, इवापोट्रांसपीरेशन को मीट करने के लिए अपन क्या करते हैं, कंजप्टिव irrigation requirement करते हैं, ठीक है। दूसरा टर्म्स आता है अपना net irrigation requirement. Net irrigation requirement, net irrigation requirement मतलब मेरे को फील्ड में खेती करने के लिए टोटल कितना पानी चाहिए, ठीक है। फील्ड में खेती करने के लिए टोटल कितना पानी चाहिए, तो वो क्या हो जाएगा, कंजप्टिव irrigation requirement प्लस मेरे डिफरेंट लॉसेज को कवर करने के लिए जो पानी चाहिए वो, प्लस लीचिंग के लिए मेरे को कितना पानी चाहिए वो हो सकता है, ठीक है। और भी मेरे जैसे नर्सरी के लिए मेरे को कितना पानी चाहिए वो भी इंक्लूड हो सकता है। तो मतलब टोटल जितना भी पानी चाहिए वो मेरा क्या आ जाता है, नेट irrigation requirement आता है। नेक्स्ट टर्म आती है फील्ड irrigation requirement. अब अच्छे से समझना, ये इंपॉर्टेंट टर्म है, फील्ड irrigation requirement. देखो फील्ड irrigation requirement मैंने क्या बताया था, ये मेरा वाटर स्टोरेज यहां से रिवर है, यहां कैनाल पास हो रही है और फील्ड में पानी आ रहा है, ठीक है। फील्ड स्टोरेज रिक्वायरमेंट मींस यहां पर मेरा पानी स्टोर हो रहा है, ठीक है, यहां पर मेरा कैपिलरी वाटर स्टोर हो रहा है और यहां से यहां आते तक मेरे कुछ लॉसेज हो रहे हैं, हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, ठीक है। और उस लॉसेज को मैंने क्या बोला था, एप्लीकेशन एफिशिएंसी के टर्म्स में कुछ बोला था, याद आ रहा है। तो मेरा फील्ड irrigation requirement क्या होता है कि मेरा जो नेट irrigation requirement चाहिए मेरे को, है ना, नेट irrigation requirement चाहिए, अपॉन में क्या आ जाता है, एप्लीकेशन एफिशिएंसी, क्योंकि मेरे लॉस को कैसे कन्वर्ट निकालूंगा मैं, एप्लीकेशन एफिशिएंसी का इसमें डिवाइड कर दूंगा नेट irrigation requirement में, तो मेरा क्या आ जाएगा, फील्ड irrigation requirement, और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो मेरा फील्ड irrigation requirement क्या होगा, ratio of net irrigation requirement upon application efficiency, ठीक है। लास्ट टर्म आती है अपनी gross irrigation requirement.
ग्रॉस IRRIGATION REQUIREMENT. और ग्रॉस IRRIGATION REQUIREMENT मेरी क्या हो जाएगी कि मेरी रिवर से मैं कैनाल में कितना पानी डाइवर्ट करूँ कि मेरी फील्ड IRRIGATION REQUIREMENT भी कंप्लीट हो जाए, नेट IRRIGATION REQUIREMENT भी कंप्लीट हो जाए। मींस यहाँ पर क्या हो रही है, मेरी कन्वेंस एफिशिएंसी है, ठीक है। तो फील्ड IRRIGATION REQUIREMENT को कंप्लीट करने के लिए कन्वेंस के जो लॉसेज को कंप्लीट करना है, भरना है वापस, तो यहाँ पर क्या कर देता हूँ, field irrigation requirement upon efficiency of conveyance, है ना, field irrigation requirement upon efficiency of conveyance. और यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, फील्ड IRRIGATION REQUIREMENT को नेट IRRIGATION REQUIREMENT भी लिख सकता हूँ अपॉन एप्लीकेशन एफिशिएंसी और कन्वेंस का एज इट इज लगा दो। और इन पे बेस्ड सारे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, इन फॉर्मूले पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, डायरेक्ट आते हैं। गॉट इट, आया समझ में? तो अपन ने सारी एफिशिएंसीज देख ली, सारी रिक्वायरमेंट्स देख ली। मेरे फील्ड IRRIGATION REQUIREMENT क्या होता है, नेट IRRIGATION REQUIREMENT क्या होता है, ग्रॉस IRRIGATION REQUIREMENT क्या होता है, ठीक है। अब अपन एक आध क्वेश्चन कर लेते हैं इस पे बेस्ड, ठीक है। चलो चलो, मेरे को दे रखा है कि एक कैनाल है जिसको मेरे को डिजाइन करनी है, ठीक है, और एरिया दे रखा है थाउजेंड हेक्टेयर, ठीक है। कैनाल की डिजाइन करनी है for to water supply of thousand hectare area growing rice. यहाँ पर मेरा राइस ग्रो कर रहा है इस एरिया में जिसका एरिया है थाउजेंड हेक्टेयर, और इसका बेस पीरियड दे रखा है वो है मान लो वन फोर्टी डेज, ठीक है, और delta दे रखा है इसका वन थर्टी सेंटीमीटर। अब बोल रहा है इसी, इसी कैनाल से मेरे को क्या करना है, वीट, वीट के लिए करना है, ठीक है, वीट को इरिगेट करना है, और उसका मेरे को बेस पीरियड तो दे रखा है वन वन नाइन डेज और delta दे रखा है फिफ्टी सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये बोल रहा है अगर मेरे पास राइस को मैं इरिगेट, इतने एरिया की मैं इरिगेट कर रहा हूं और बेस पीरियड और delta मेरा ये है, ठीक है, तो उसी क्वांटिटी ऑफ वाटर के लिए, उसी कैनाल के लिए मेरा वीट का कितना एरिया इरिगेट हो रहा है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो आसान सा क्वेश्चन है, मेरे को पता है मेरा duty क्या होता है, eight point six four B by delta, और duty की यूनिट क्या होती है, हेक्टेयर पर क्यूमेक होती है, हेक्टेयर पर क्यूमेक होती है। यहां पर थाउजेंड हेक्टेयर एरिया दे रखा है ना, तो हेक्टेयर पर क्यूमेक, तो यहां से मैं देखो यूनिट से काम करता हूं, हेक्टेयर मींस ऊपर एरिया है, एरिया दे रखा है मेरे को थाउजेंड, चलो यहाँ थाउजेंड लिख दिया। क्यूमेक मींस डिस्चार्ज, डिस्चार्ज मेरे को पता ही नहीं है, ओके। यहाँ एट पॉइंट सिक्स फोर बी, मैं पहले राइस की बात कर रहा हूं तो राइस का बेस पीरियड कितना है वन फोर्टी डेज, और delta क्या हो गया 130। क्या ये 130 सही है? नहीं, क्योंकि इसको मीटर में कन्वर्ट करे, करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ 8.64 लिया, अगर 864 लेता तो वहां 130 चलता, लेकिन 8.64 लिया। यहां से मैं इसको सॉल्व करूंगा तो मेरा डिस्चार्ज आ जाएगा 1.074 cumec means metre cube per second. अगर यही डिस्चार्ज मेरे कैनाल से वीट के लिए आ रहा है तो कितना एरिया इरिगेट होगा? तो कर दो भैया, एरिया इस बार मेरे को निकालना है, क्योंकि duty क्या होता है, चलो वापस लिख देते हैं, duty is equal to 8.64 B by delta. Duty होता है मेरा हेक्टेयर पर क्यूमेक, हेक्टेयर यानी एरिया मेरे को नहीं पता, डिस्चार्ज मैंने निकाल दिया है क्योंकि यही कैनाल से मैं वीट के लिए खेती कर रहा हूं, तो 1.074 8.64 डी दे रखा है मेरे को वीट का कितना है 119 डेज और delta दे रखा है 50 सेंटीमीटर, क्या लूंगा यहां पर 0.5 मीटर, इसको मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। गॉट इट। और यहां से इसको सॉल्व कर देना, एरिया आ जाएगा मेरा 2210 हेक्टेयर। Got it. आसान सा क्वेश्चन आता है, ठीक है, यूनिट बेस्ड क्वेश्चन आता है, यूनिट से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको यूनिट पता हो या आपको फॉर्मूला पता हो तो आसानी से कर सकते हो, सिर्फ कैलकुलेशन करनी होती है, ठीक है। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं अपन, डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी पे बेस्ड कैसे करते हैं उस क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है, उसके बाद अपन लेक्चर खत्म करते हैं। चलो मान लो अगर मेरा फील्ड है, ठीक है, ये फील्ड है, ठीक है, और इस फील्ड में डेप्थ ऑफ वाटर दे रखी है, यहां पर 2 दे रखी है, 1.9, 1.8, 1.6 और 1.5, ये डिफरेंट डेप्थ ऑफ वाटरिंग कर रखी है। तो इसकी मेरे को क्या निकालनी है, डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी निकालनी है। डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है, तो एफिशिएंसी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, 1 minus Y upon D into 100, यही होता है फॉर्मूला। मेरा डी क्या होता है, मीन होता है इन सब डेप्थ का, तो D one plus D two plus D three plus D four plus D five upon five, इन सब का ऐड कर को करके 5 का डिवाइड करूंगा तो यहां पर मेरे को एवरेज कितना मिल जाएगा, करके देख लेते हैं, two plus one point nine plus one point eight plus one point six plus one point five divide by five, इन सबको ऐड करो, eight point eight divide by five that is equal to one point seven six metre. ये तो मेरे क्या आ गया, एवरेज डेप्थ ऑफ वाटर। अब मेरे को क्या निकालना, वाई निकालना है, और y is equal to क्या होता है, average deviation, that is equal to Y one plus Y two plus Y three plus Y four plus Y five divide by five. अब y one, y two, y three कैसे निकालूंगा, तो अपन ने सीखा था वाई वन के लिए क्या करूंगा मैं, जो मेरा डेविएशन डी हो रहा है, कौन सा एवरेज, सॉरी एवरेज जो हो रहा है one point seven six minus Y one, sorry D one depth कौन सी हो गई 2, और इसका मॉड ले लो तो point two four. Similarly Y two क्या हो जाएगा, one point seven six minus one point nine, इसका मॉड ले लो point one four. Y three One point seven six minus one point eight तो आ गया point zero four. Similarly Y four one point seven six minus one point six that is equal to one point six, sorry point one six. और Y five one point seven six minus one point five that is equal to point six two six. अब इन सबको ऐड करके उनका एवरेज ले लो, तो यहां से मेरे को y मिल जाएगा, आप खुद कर सकते हो, y equal to point one six eight और y की वैल्यू यहां रख दो, d की वैल्यू यहां से यहां रख दो, फॉर्मूला दिया हुआ है, सॉल्व कर दो, आपको क्या मिल जाएगा, डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी मिल जाएगी। तो इस तरह के न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन आते हैं एग्जाम्स में और कर सकते हैं अपन आसानी से। duty delta पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, छोटे-छोटे क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, एफिशिएंसी पे क्वेश्चन आते हैं और अपन ने यहाँ एफिशिएंसी, duty, delta सब कुछ क्लियर कर लिया है, ठीक है। तो बने रहिए अपनी integrate it के साथ, ठीक है। Thank you, thank you so much.
Thank you for watching the video. Please like, share and subscribe the channel InteGrate iT.